इस वक्त हम राची के मारवारी कॉलेज में हैं और मारवारी कॉलेज का चौथा ग्राइजुशन से रोमेनी समाप्त हुआ है और लगभग 75 जो टॉपर विद्यार्थी रहे हैं उन्हें गोल्ड मेडल मिला है तो आप देखेंगे सभी के चेहरे पे खुसी है और सभी के हाथ में डिगरी है और गोल्ड मेडल है यहीर सी बात है इस बार भी हम देखेंगे तो मारवारी कॉलेज में मेडल पाने वालों में लल्कियों की संख्या सबसे ज्यादा है और समय रांची इंवर्सिटी का भी दिख्षान समारों जब हुआ था तो उस वक्त भी यही यही तस् बहुत ज़्यादा ही अच्छा लग रहा है किस विशा में मिला है और कितने मांक्स है मेरा पॉलिटिकल साइंस में था और 72 परसेंट है आगे का लक्ष क्या है मैं सिविल सेवा में जाना चाहते हूं मैं यूपीएसी की तियारी कर रही हूँ बिपीएसी में मैं साच्छात इन बैच और आगे का मेरा है गौर्वेंट जॉब की प्रेपेशन मैं कौन सा विशे था अपका उर्दू इसा था आगे क्या करना है टीचर बनना है सर जी यह सर प्रोफेसर क्या प्रोफेसर बोले सर आप बताएए सर मेरा फिजिक्स ओनर से मुझे फिजिक्स में गोल्ड मेडल मिल चुका है और अभी मैं प्रोफेसर आपको किस विशे में मिला है सर मुझे बीबीए डिपार्टमेंट में फर्स्ट प्राइज मिला है 2013-16 बैच और अभी मैं ब्रांच में मैंनेजर हूँ देखिए तस्वीर आप देखिए यह तस्वीर बताती है कितना मेहनत है और यह तस्वीर जहिर सी बात है आग बारों में चपेगा तो एक अलग तस्वीर होगी यह बताएए कितना घंटा अप लोग पढ़ती थी कि इतना अच्छा मेंडल मिला च्छे से आठ गंटे आप टीचिंग एज़ कर रही हूं और आगे पीएजडी करने का सोच रही हूं प्रोफेसर बना है मुझे आप बताएए किस विशह में मिला है और आगे का लग्छे क्या है मेरा एमकॉम में मिला है कॉमर्स डिपार्टमेंट 14-16 में में को वही टीचर बना है पीजी टीच आठारा का बैच है उसमें मैंने गोल्ड मेडल हासिल किया है आगे मुझे प्रोफेसर बनना है उसी का तयारी चल रहा है और उसके अकॉर्डिंग मुझे अच्छे प्रप्रेशन चल यह गोल्ड मेडल मिला है अब आगे का लग्छ क्या है जी अभी मैं मेरा नाची आगे टीचिंग लाइप में जाना चाहती हूँ यह जो मेडल मिला है कितना महिनत है घर का कैसा सही योग था सबसे बड़ा सही योग तो मेरे भहिया जी का था बड़े भहिया का वो हमेशा उन्होंने मेरा साथ दिया और काफी मैनत रात जग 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 पढ़ाई करना पड भाईया को धन्यवाद दे रही है ऐसे तमाम लोग देखे अपने मा को भी धन्यवाद 24 दुने में नहीं है लेकिन उनका बहुत बड़ा यह गुदान रहा है चलिए आप हम 2014-17 का बेंगॉली डिपाट्मेंट का गोल मेडलिस्ट है मेरा लक्स है पालेज प्रोफेसर बनना प्रोफेसर बनना है और मते यह किस विशय को प्राइबेट टीचिंग करा रहे है और आगे अभी प्याश्डी करने का आपका क्या लक्षिय है कौन सा विशय है मेरा होम साइंस विशय है होम साइंस तो मैंने सुरुन पर्दक हासिल किया है मतलब होम साइंस को मतलब देखा कि ये इसका बहुत ही अलग-अलग छेत्र में इसका बहुत ही महत्व है आगे भी जो है तमाम जो टॉपर्स हैं अब जो है फोटो सेशन हो रहा है क्योंकि ये मेमोरेबल जो तस्वीरे हैं तमाम लोग अपने-पने कैमरे में कैद कर रहे हैं एक सवाल आप से बनता है जैसे जिन लोग को मिलता है एक तो इंस्पिरेशन भी लोग हम लोग इंस्पायर होते कि आगे और कुछ अच्छा करें तो ऐसे रिवार्च मिलता है तो सबको अच्छा लगता है वहां सा विशह आपका था बायो टेक्नोलजी बायो टेक्नोलजी एक रिसेर्च पेपर है बहुत नहीं जो इन्वेंशन भी होते हैं तो क्या आगे क्या करना है मैं और डी इस कॉलेज में पढ़ा रही हूं एज गेस्ट फैकल्टी और आगे मेरी मनो कामना यही है कि मैं असिस्टेंट प्रोफेसर इसी कॉलेज में जॉइन कर लूँ मेरे पेरेंस सबसे पहले उसमें भी मैं पापा को सबसे ज़्यादा क्रडिट देना चाहूंगी और उसके बाद हमारे टीचर्स लोग भगवान को भी याद करते हैं अखुद की मेहनत के बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता वही सब चला रहे हैं मेहनत का फ़ल हाथों में जो गोल मेडल है यह बताता है कि कितनी करी मेहनत इन लोग ने की होगी आप भी गोल मेडल आपके कले में है जी आगे यही इरादा है कि अच्छी तालीब लेकर के समाज के लिए देश के लिए कुछ अच्छा करना अच्छा एक सवाल अब जो नेक्स बैट जो है नेक्स बैट के लिए क्या यह होगा कैसे वो लोग पढ़ें कि उन्हें भी गोल मेडल जो है मिलें जी इसके लिए ही कहेंगे कि आप अपने जो टीचर हैं उनसे आप तालुकात रखें और कॉलेज बराब हमेशा आते रहें यह नहीं कि एडमिशन ले लिए फिर एक्जामी देने आएं टीचर का बड़ा रोल होता है सर क्योंकि मेरा जो मैम है जो मैं फर्स टाइम आया तो मेरा जो फर्स पेपर हो देखी तो मेरी राइटिन अच्छी है तहरीर अच्छी थी तो बोली कि तुम मेहनत करो आवो तो आज देखी हो मैं आज हो हम हासिल कर लिए हर कहा हुआ अप मेरा घर लोहर दगा हुआ सर गाउं से हम आप रामीन इलाकों से पहुंच कर रांची मे आए बढ़ाई कि खुद भी अपने मेहनत की और मेडल मिला किसको मम्मी पापा घर में और भी भाई बहन होंगे उनके लिए क्या मेरी मदर है और एक मेरी बहान है मेरी मदर ने बहुत मतलब परिश्रम करके मुझे पढ़ाया और मैं अगर इसका मतलब सेहरा बांधू तो म में अपनी मैम को और अपनी मा को मुझे टीचिंग करियर ही चुनना था क्योंकि मैंने देखा है कि टीचर कैसे एक बच्चे का लाइफ चेंज कर सकता है अब जो आने वाला जो पैच है उसके लिए किस तरह से आप टिफ्स देंगे कि उन्हें भी गोल मेडल मिले सर जस्ट आपको इंट्रेस्ट रहना है आप बर्डेन लेके पड़ोगे तो कुछ नहीं होने वाला है आपको बस इंट्रेस्ट दिखाना है और कंटिनुवसली बस अपने पैरेंट्स की बारे में सूचिए कि आप पैरेंट्स के साथ क्या किताब से कितनी दोस्ती होनी चाहिए किताब से कितनी महबबत होनी सर किताब से देखे किताब से तो महबबत होनी चाहिए क्योंकि वहीं आपको बहुत दूर तक लेके जाएगा किताब से आप इतनी दोस्ती करेंगे तो इस तरह का जो मेडल है वो आपको मिलेगा पती है किताब और आपके बीच में कैसे कितना घनिस्त संबंद रहा है बहुत ही घनिस्त संबंद रहा मैं 15 से 20 गंटे रोज पढ़ती थी मतलब स्टाडी करती थी वो मुझे माइंड में हमीशा याद रहता था उसके बाद मैं अपने जो भी काम है वो करने के बाद जो स्टाडी करने बाठती थी शाम के चार पांच बजे उठती थी उसके बाद फिर से वो सिलसिला चला और मैं रात को 10-12 वजे तक पढ़ाई करती थी तो फिजिक्स बहुत ही तफ सब्जिक्ट है लेकिन मैं अब आगे क्या करेंगी फिजिक्स आसान ने है मेरा एम है कि मुझे प्रोफेसर बना है फिजिक्स में सो मैं भी पेज़री कर रही हूँ और मेरी इसाल कम्प्लिटर अब कहां आपका घर कहां हुआ मेरा घर चर्च रोड रांची में ही है और मैं मारवाडी कॉलेज से बहुत नजदीक में ही रहती हूँ आपको किस उश्य में मिला है मुझे बी-सीय डिपार्टमेंट मिला है अब आगे मैं एंट्रेपर्नियोर बनूँँगा मैं अपना कुछ स्टार्ट कर रहा हूँ प्जिटी पोस्ट ग्रेजुएटेट टीचर हूँ और मुझे आगे चलकर प्रोफेसर बनना है आगे चलकर प्लाग टीचिंग लाइन में आगे जाना है आप लोग कहा जाएंगी जाना है अब है तो मैं फिलहाल वायरलेस ओपरेटर जारखन गोवर्मेंट के पर पर कारे रहा थूँ अगे अभी जैसे से ल कर्यारी कर रहा हूं होगी आपको किस विशा में मिला जी मुझे हिंदी में मिला जी आगे क्या करेंगी जी फिलाल तो मैं पीजडी कर रहे है लेकिन मेरा आगे का सपना है कि मैं एसिस्टेंट प्रोफेसर बनू है ये की बाट टॉपर होने के लिए मिडल पाने के लिए कितना मेहनत करने की जरूरत है जो आने वाले जो बैच है उसके लिए जी मेहनत तो है मेरे इसाब से लगातार पढ़ना चाहिए हर दिन पढ़ना चाहिए यह नहीं सोचना चाहिए कि आज नहीं पढ़े कल पढ़ेंगे हर दिन पढ़िये सफलता जरूर मिलेगी हर दिन पढ़िये सफलता जरूर मिलेगी मतलब यह पढ़ाई कभी बेकार नहीं जाएगा वो आज नहीं तो कल जरूर काम आएगा जी मेरा पॉलिटिकल साइंस वगर हिंदी उर्दू हिस्टी में हिस्टी में ऑनस था तो ऑनस में भी कुछ इस्पेशल नहीं अब आगे हम तीचिंग का लाइन में जाना चाहेंगे सर पढ़ाने हां बच्चे लोगों को पढ़ाना आगे जो के संजारी है अच्छा देखिए कि हमको गोल मेंडल मिलगे हम अमी पापा जी सबको पता जी घर में बता रहें कि में जी मैं थैंक्यू बोलना चाहते मेरे ब्रदर को मेरे बड़े बहिया उन्होंने काफी मेहनत किये मुझे यहां तब पहुंच आने में कौन सा विश्य था मेरा कंप्यूटर मेंटनेंस थ और मैंने में में से भी किया है फ्रॉम सास्ता यूनिवर्सेटी तमिलाडू जरूरी नहीं है कि आपको घंटों में पढ़ने के जरूरत है आपको पहले अपना गोल फाइंड आउट करना है उस पे काम करना है वो आपका जो गोल है वो पहले आप तह कर ले तो आपको पहले पास है वहाँड वहाँशेट्यद दौन जो शरूर पहले जरूरूरर से लकोलत कर में आपको लोगंद दौर्न करा है वहाँआप Skip को जसे लोग काफी आगे तक कि प्हेट्रों में भी ज करना चाहती हूं राची में रिन पास है वहां भी जो साइकलोजीक से जो मलब में किये हो वैसे लोग ही आगे उधर भी जा सकते राची उनिसेटी साफ पीएचरी करके या फिर एमफिल करके उस फिल्म में क्लिनिकल साइकलोजी भी कर सकते हैं चाहते यह कितना घंटा पढाई करती थी क्या घंटों में पढ़ना जरूरी है विल्कुल भी नहीं घंटों कैस्रूरी है किस तरह से अपने प्यह प्रोफेषर के साथ फोटो लिग जारे थी कौनसा विश्य आपका था किस week में मिला अब आगे क्या करेंगे? ये आपका होम साइंस है तो क्या रेस्टुमेंट वागर आप बड़ा होटल खोलने का कुछ बिलकुल आपको कौन सा विश्य है था? मेरा होम साइंस था अच्छे नंबर लाने के लिए कितना घंटा पढ़ना चाहिए? क्या घंटों में पढ़ना चाहिए? नई घंटों में नहीं पढ़ना चाहिए मेरा बस हही मानना है कि जो भी आप पढ़िये उसमें कौालिटी होना चाहिए बस आप जो पढ़े वो रटंतू नहीं होना चाहिए, आप ऐसा पढ़िए कि वो लगे कि आप किसी को समझा रहे हैं, अगर आप किसी को समझाते वे पढ़िएगा ना, तो आप अकेले बढ़ते के साथ, अगर किसी को समझाते वे अगर आप पढ़ रहे हैं, तो आपको समझ लिखाने के लिए पढ़िए तो आप खुद तमाम चीजों को समझेंगे और एक अच्छा जो एंसर होता है वो आप लिख सकते हैं मैम आपकी चात्रा हो कहती है आपकी चात्रा ने कहा है रटन्तु नहीं होना चाहिए रटन्तु नहीं हमारे विद्यार्थी तो प्राक्टिकल में जादे यह रहते हैं इसलिए बहुत अच्छा रहता है लिखना तो पढ़ता ही होगा लिखना के सब्जेक्ट हैं लेकिन बच्चे बहुत अच्छे से पढ़ाई करते हैं अब आपके विद्यार्थियों को मेडल म सब्सक्राइब करते हैं दिखना के सब्सक्राइब कर लोगों को एक नई रहा दिखा गया है और कई लोगों को यह भी बता गया है कि महनत का कोई विकल्प नहीं पहले तो उन बच्चों को मेरे बिजेर सारी शुक कामनाये हैं बहुत-बहुत मुबारक बात है जो बच्चे आज गोल्ड मेडल लिये हैं ये आज का दिक्षान समारो है शिख्षा के बाद जो दूसरा बात होता है वो होता है दिक्षा पहले के जमाने में जब गुरू अपने शिश्यों को दिक्षा देकर आगे भेजते थे उसी तरह हम लोग भी आज यहां दिक्षा देकर अपने बच्चों को सुन्दर भवश्य की कामना करते हुए उन्हें अशिरवचन के साथ उन्हें अब अपने जीवन को नई पद्रती पे शुरू करने के लिए यह दिक अपने आपको तयार करना है क्योंकि आने वाले पांस साथ साल के बाद यह देश उनके हाथ में होगा यह वी सी यह डी सी सब यह बच्चे हमारे होंगे आज हमारे पास में 70 बच्चों को लगबग गोल्ड मेडल मिला है और बच्चों को यह मेरे तरफ से बहुत सारी सुपकामना है और उनके लिए असिरवाद उनके उनको हम यह मैसेज देना चाहेंगे कि गोल्ड मेडल प्राप्ट करना जीवन का एक पड़ाव है और अब आ आप जीवन में उतारें यह आपके जीवन को आगे बढ़ाने में मदद करेगा तो हम तमाम टॉपर जो इस्टूडेंट हैं उनसे बाचीत कर रहे थे और कैसे पढ़ते थे इन तमाम चीज़ों को लेकर हमने बाचीत की और यह बताने की कोसिस की है कि जो आने वाला बैच ह वो भी इन चीजों को फॉलो करे क्योंकि जब गोल्ड मिंडल मिलता है तो उसकी जो चमक है वो बताती है कि आपका ब्रेन भी उतना ही सार्फ है और आप आगे बढ़ेंगे समाचार प्लस के लिए कैमरामेन राजिस तिर्की के साथ अन्यनी कुमार राची